नमस्कार साथियों, राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर के द्वारा एकेडमिक सेशन 2023 से 2024 के लिए doctor of science DSc and doctor of literature D Litt प्रवेश हेतु आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम doctor of science and doctor of literature पात्रता, शैक्षणिक योग्यता, आवेदन एवं अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों के संदर्भ में विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। सबसे पहले हमें लॉगिन होना होगा राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर की ऑफिशियल वेबसाइट पर। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उपलब्ध करा दिया गया है। जैसे ही वेबसाइट पर लॉगिन होंगे हमें इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। वेबसाइट को स्क्रॉल करेंगे और स्क्रॉल करने के दौरान हमें डीएससी D.Litt admission 2023 का लिंक दिखाई देगा। दिए गए लिंक पर हमें क्लिक करना होगा। क्लिक करते हैं हमारे सामने एक नया वेब पेज ओपन होगा। डीएससी D.Litt admission 2023 phd admission के संदर्भ में हमने पूर्व वीडियोज में चर्चा की है, जिनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उपलब्ध करा दिया गया है। इस वीडियो में हम बात करेंगे डीएससी एंड D.Litt admission 2023 के बारे में। दिए गए लिंक पर हमें क्लिक करना होगा। यहाँ पर हमें Lit admission notification, related act and ordinance, instruction for filling DSc D.Litt admission form, offline form and admission fee चालान का लिंक दिखाई देगा। सबसे पहले हम बात करेंगे नोटिफिकेशन के बारे में। दिए गए लिंक पर हमें क्लिक करना होगा और क्लिक करते हैं हमारे सामने एक PDF फाइल डाउनलोड होगी। राजस्थान विश्वविद्यालय द्वारा doctor of science DSc, doctor of literature D Litt उपाधि कार्यक्रम में प्रवेश सत्र 2023 से 2024 हेतु योग्य एवं इच्छुक अभ्यर्थियों से निर्धारित प्रपत्र में आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदन पत्र का प्रारूप, शैक्षणिक योग्यताएं, निर्धारित शुल्क एवं आवश्यक दिशा निर्देशों की विस्तृत जानकारी के लिए कृपया राजस्थान विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है pat dot uniraj dot R E C dot in पर D S C and D Litt admission 2023 से 2024 लिंक का अवलोकन करें। आवेदन की जो प्रक्रिया है 7 जनवरी 2024 से प्रारंभ हो चुकी है। बैंक चालान द्वारा शुल्क जमा करवाकर आवेदन की अंतिम तिथि 31 जनवरी 2024 निर्धारित की गई है। साथ ही समस्त आवश्यक दस्तावेजों सहित आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी राजस्थान विश्वविद्यालय के शोध अनुभाग कमरा नंबर 25 विज्ञान भवन में जमा करा करवाने की अंतिम तिथि रहेगी 10 फरवरी 2024।
तो यहाँ पर आवेदन करने की जो तिथि रखी गई है 31 जनवरी 2024 रखी गई है और हार्ड कॉपी जमा कराने की जो तिथि रखी रखी गई है 10 फरवरी 2024। यहाँ पर कमरा नंबर है, शोध अनुभाग है, कमरा नंबर 25 विज्ञान भवन में हम यहाँ जमा करा सकते हैं। आवेदन करने की जो प्रक्रिया है वो बिल्कुल सेम रहेगी पीएचडी के समान। ऑफलाइन आवेदन भी किया जा सकता है। तो यहाँ पर हमें रिलेटेड एक्ट एंड ऑर्डिनेंस का लिंक मिलेगा, इस पर हमें क्लिक करना होगा और क्लिक करते हमारे सामने एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड होगी। मिनिमम क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया रखा गया है, a candidate seeking admission to D.Sc and D.Litt program of the university must have pursued outstanding research in the concerned discipline and have obtained the minimum qualifications required for admission as mentioned below the candidate. तो मिनिमम क्वालिफिकेशन में नंबर फर्स्ट जो पैरा दिया गया है, must have obtained a PhD और an equivalent degree from this university in the concerned discipline at least 4 academic years prior to the date of application. तो दिस यूनिवर्सिटी का मतलब है कि राजस्थान विश्वविद्यालय के से उत्तीर्ण जो अभ्यर्थी हैं इसमें आवेदन कर सकते हैं और उनके पास क्या रखी होनी चाहिए, पीएचडी जो डिग्री है वो प्राप्त की हुई होनी चाहिए। Must have published at least 10 quality research paper in referred journals या इंटरनेशनल या नेशनल यूजीसी अप्रूव्ड जर्नल। तो 10 जो क्वालिटी जो रिसर्च पेपर है वो होनी चाहिए और ये रेफर्ड जर्नल में प्रकाशित हुए हो या इंटरनेशनल में या नेशनल यूजीसी जो अप्रूव्ड जर्नल है उनमें प्रकाशित हुए हों, आवेदन कर सकते हैं। Must have minimum API score कितना है 400 and detail of score calculation are provide in annexure A this ordinance. तो एनेक्सर ए देखना होगा कि एपीआई स्कोर को हम किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। Must be a regular permanent faculty member with at least 5 year teaching experience of PG classes in a recognized university prior to the date of application. या ये पहला क्राइटेरिया रखा गया है। दूसरा जो क्राइटेरिया रखा गया है, must have obtain a PhD और an equivalent degree from any other recognised university, यानी अन्य जो दूसरी यूनिवर्सिटियां हैं या from a foreign university of standing in the concerned discipline at least 4 academic year prior to the date of application and masters and bachelor's degree from this university.
तो यहाँ स्पष्ट किया गया है कि पीएचडी किसी भी यूनिवर्सिटी से हो वो भी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं। Academic year period to the date of application and masters and और a bachelor degree from this university, तो इसका भी हमें ध्यान रखना है। Must have published at least 10 research paper, referred journals, international, national, UGC approved जो जर्नल्स हैं उनमें प्रकाशित हुए होने चाहिए। Must have minimum API score है यहाँ 400। कैलकुलेट कैसे करना है, एनेक्सर ए दिया गया है, वहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। Must be a regular permanent faculty होना चाहिए, 5 ईयर टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए पीजी क्लासेस के अंतर्गत रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। या तीसरा जो क्राइटेरिया दिया गया है अथवा के रूप में, must be a regular permanent faculty हो university with at least 5 year teaching experience हो पीजी क्लासेस का, पीजी क्लासेस का, एंड एप्लीकेशन हैज़ ऑब्टेन पीएचडी और पीएचडी होना चाहिए, equivalent degree from this from an any other recognized university, foreign university, concerned discipline. तो यहाँ पर जो क्राइटेरिया अलग-अलग जो क्राइटेरिया दिया गया है, 10 रिसर्च पेपर का क्राइटेरिया दिया गया है, 10 रिसर्च पेपर पब्लिश्ड होनी चाहिए, मिनिमम जो एपीआई स्कोर है वो 400 होना चाहिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है दिया गया है। एप्लीकेशंस के संदर्भ में यहाँ पे जानकारी दी गई है और यहाँ रिसर्च कमेटी के बारे में जानकारी दी गई है, एडमिशन प्रोसीजर के बारे में, सबमिशन ऑफ थीसिस, तो ये अवार्ड डिग्री के संदर्भ में यहाँ जानकारी दी गई है। कंक्लूजन्स यहाँ अनेक्सर ए दिया गया है। जो एपीआई स्कोर है वो हम किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। Research paper published in referred UGC approved journal for D.Litt and research paper published in books chapter in a book a single author, research project, fellowship award receive, invited lecture papers presented in a conference, seminar, workshop. Annexure B है फीस स्ट्रक्चर, टोटल फीस यहाँ पर D.Litt प्रोग्राम के बारे में दी गई है। एनेक्सर डी है, तो इनका अवलोकन आप यहाँ कर सकते हैं। फॉर्मेट ऑफ थीसिस का है, तो मिनिमम जो क्राइटेरिया है वो यहाँ रखा गया है, इसका अवलोकन हम यहाँ कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है जिसमें पीएचडी डिग्री होनी चाहिए, इसके अलावा 10 क्वालिटी रिसर्च पेपर होनी चाहिए, 400 एपीआई स्कोर होना चाहिए और 5 ईयर टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए पीजी क्लासेस का, परमानेंट फैकल्टी के रूप में कार्यरत हो तो ही इसमें हम आवेदन कर सकते हैं। अब बात करेंगे हम आवेदन किस तरह से करना है, तो आवेदन के लिए यहाँ पर हमें लिंक दिया गया है इंस्ट्रक्शन फॉर्म फिलिंग का, एडमिशन ऑफलाइन फॉर्म का। तो पहले हम बात करेंगे फॉर्म फिलिंग इंस्ट्रक्शन के बारे में।
Download the application form along with the challan from university website. हमें एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है। Read rules guideline provide ordinance 140 A under notification number 20। Fill the application form carefully, attach the relevant documents, deposit the application form fees यहाँ दी गई है पाँच हज़ार रुपये और ये बैंक चालान के माध्यम से जमा होगी इकतीस जनवरी 2024 तक। सबमिट द एप्लीकेशन फॉर्म या before ten February 2024 and along with self-attested photocopies of the required documents enclosure and with challan of the following address during office hours in excluding the holidays. तो यहाँ पर एड्रेस दिया गया है, यहाँ पर हम ये एड्रेस दिया गया है, यहाँ पर हमें जमा कराना है। No application form will be accepted then 10 फरवरी 2024 के बाद में कोई भी जो है फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा और इन इनकम्प्लीट जो फॉर्म है उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इसका भी हमें यहाँ ध्यान रखना होगा। अब बात करेंगे हम एप्लीकेशन फॉर्म की। तो यहाँ से हमें D S C S C and D Litt admission offline form, ये एप्लीकेशन फॉर्म्स है। Application form for admission D Litt and D S C programme 2023 से 2024। पासपोर्ट साइज़ की photograph, signature, name, applicant name, व्यक्तिगत विवरण देना है, address, corresponding address and permanent address, education qualification, secondary, senior secondary, graduation, post graduation, other degree and PhD degree, provide details, date of award of university, subject, faculty, thesis. इस तरह से यहाँ जो भी डिटेल्स इनको चाहिए वो डिटेल आपको यहाँ पर, रिसर्च पेपर टेन है तो उनका विवरण आपको यहाँ देना है, इम्पैक्ट फैक्टर कितना है, डिक्लेरेशन है। इस तरह से हम यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करना है और भरना है। यहाँ से चालान, फी चालान है, यहाँ से हम डाउनलोड करेंगे। यहाँ पर राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर में आईसीआईसीआई बैंक है, उस बैंक में हमें हमको यहाँ पर जमा कराना होगा। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया गया है, जिसकी सहायता से आप इस वेबसाइट पर पहुंचकर और एडमिशन फॉर्म एवं अन्य महत्वपूर्ण जो पीडीएफ फाइल है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी के साथ में राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर की जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पर भी जो पीडीएफ फाइल है वो सेंड कर दी गई है, जहाँ से भी आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। एजुकेशन से संबंधित विभिन्न सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए टेलीग्राम और WhatsApp Group का आप अवश्य ज्वाइन करें। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इस तरह की नोटिफिकेशंस एवं अपडेट्स आपको समय-समय पर मिलते रहें। फिर मिलेंगे एक लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक बने रहें चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।